Students, welcome to life at AMU. Delhi university के जिसने भी पोस्ट ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम दिए थे उनका स्कोर कार्ड आ चुका है। स्कोर कार्ड कैसे चेक करना है वो मैं आपको बता दूंगा। देख सकते हैं दिल्ली university के जो पोस्ट ग्रेजुएशन के जो एग्ज़ाम हुए थे सभी लोग जानते हैं छः से ग्यारह सितंबर के बीच में हुए थे। तो इन पाँच दिन में सभी पोस्ट ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम्स हो गए थे और इसमें जो थे 55 कोर्सेज़ के टेस्ट हुए थे। वो मैं कोर्सेज़ सभी बता दूंगा कौन-कौन से कोर्सेज़ हैं और किस कोर्सेज़ का स्कोर कार्ड आया है। तो ठीक है, वीडियो देखते रहिए आराम से। और 24 सिटीज़ में हुआ था ये आपका। देखिए एनटीए का नोटिस है, ऑफिशियल नोटिस है, कोई फेक नोटिस नहीं है। और 27 अक्टूबर में आया, मतलब आज का ही नोटिस है ये। तो इसमें दिया हुआ है कि आज मिडनाइट तक मतलब आपका लिंक ऐड हो जाएगा। और ये जो लिंक है इस लिंक से आप चेक कर सकते हैं। ये लिंक कैसे मिलेगा, आप N T A exams dot exam twenty twenty पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। वो सर्च कर लीजिए आप, ब्राउज़र पे आ जाएगा आपका। तो इसमें देखिए 55 कोर्सेज़ हुए थे, इसमें सभी के कोर्सेज़ का स्कोर कार्ड आ जाएगा कि कितने मार्क्स आपने गेन किए हैं, उससे आपको आइडिया हो जाएगा। फिर आपकी कट ऑफ आ जाती है। और ऑफिशियल नोटिस है, आप देख सकते हैं सीनियर डायरेक्टर हैं जो सदाना परशार, उनके सिग्नेचर भी हैं। इसमें सबसे पहले आपको करना क्या है, ये जो लिंक गिवन है इस लिंक पर आप जाएंगे। ये ड्यूट का लिंक है, दिल्ली university Entrance टेस्ट है जो 2020 में। इसमें फिर लिंक ओपन करने के बाद आपका कैंडिडेट लॉगिन आएगा। कैंडिडेट लॉगिन के बाद आपका फॉर्म नंबर होगा। फॉर्म नंबर आपको मैंने एक बार बताया था, फॉर्म एडमिट कार्ड पे होता है। और अगर एडमिट कार्ड का लॉगिन डिटेल्स वगैरह भूल गए तो चैनल पे एक फॉरगेट DU का आपका मैंने वीडियो बनाई थी, application number, forget DU application number, वो वीडियो देख लीजिए, उससे आप फॉरगेट कर सकते हैं। वैसे आपके पास एडमिट कार्ड तो रखा ही होगा, एडमिट कार्ड में से आप सिंपली देख लेंगे। फॉर्म नंबर देखने के बाद आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ किस वे में फिल करनी है, सबसे पहले आपको ईयर करना है, फिर मंथ, फिर डेट। कोई स्लैश नहीं आएगा, कोई डैश वगैरह कुछ नहीं आएगा, ठीक है। लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपका स्कोर कार्ड ऐसे शो होगा। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन पर, यहाँ पर welcome आपका नाम होगा, यहाँ पर रोल नंबर होगा और कोर्स वगैरह जो भी आप कोर्स अप्लाई किया होगा। और व्यू स्कोर कार्ड पर आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पर व्यू स्कोर कार्ड पर क्लिक कर देंगे तो स्कोर कार्ड आपका शो हो जाएगा। बाकी अभी सब चीज़ मैं बता, बता ही रहा हूँ, अभी तो वीडियो कंप्लीट नहीं हुई। वैसे भी अगर कोई अपडेट चाहिए हो, कुछ भी हो, SCRIBE कर लेना चैनल को, हर चीज़ का अपडेट मिलता है। सबसे पहले मैं वीडियो बना देता हूँ, आपका कोई चीज़ नहीं छोड़ता कि बच्चे कुछ भी मिस करें, तो हर चीज़ से अपडेट रहनी चाहिए, इसलिए मैं हर चीज़ के ऊपर वीडियो बनाता हूँ। बाकी अगर कोई क्वेरी रह जाती है, Instagram आईडी अपनी दे के रखता हूँ, आप देख सकते हैं Instagram आईडी है स्क्रीन पर, यहाँ पे आप सैयद फजील के नाम से फॉलो कर सकते हैं मुझे Instagram, वहाँ पे कोई क्वेरी पूछ लेना, मैसेज कर देना, मैं आपका रिप्लाई कर दूँगा।
तो जो कोर्सेज़ आपके आए हैं, मतलब जिस कोर्सेज़ का स्कोर कार्ड आने वाला है वो कोर्सेज़ ये हैं आपके 55 कोर्सेज़ हैं। देखिए सभी अपना कोर्स देख लीजिए। वैसे आपको पता ही है किस किस का टेस्ट हुआ था और आपने Entrance टेस्ट दिया तो आपको बेहतर पता होगा और पता ही होगा मतलब किस कोर्स का आना है, क्योंकि मेरिट लिस्ट भी लगती है कुछ कोर्सेज़ की। ऐसे नहीं है बैचलर्स का कोई नहीं है, बैचलर्स के इसमें आपके बैचलर्स के सभी के आप मेरिट बेस होते हैं और इसमें बस ज़्यादातर मास्टर्स ही हैं, बीएड बीपीएड वगैरह है वो भी एक तरह से बैचलर के बाद ही होते हैं, ठीक है। कोई क्वेरी रह गई तो Instagram पे आप फॉलो कर लीजिए, लाइक वगैरह तो आप खुद ही कर देंगे, इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है आपको, अपडेट कर रहा हूँ, ये सब चीज़ तो आप पे छोड़ देता हूँ। वीडियो देखने के लिए thank you.